राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे नमक के कुछ चमत्कारिक उपयोग। अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल Apni Sanskriti को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। दोस्तों, आज हम नमक के कुछ उपयोग आपको बताएंगे। नमक का जीवन में बहुत उपयोग है, लेकिन नमक का सही उपयोग करना बहुत कम लोग जानते हैं। वैसे तो नमक के बहुत सारे उपाय हैं, लेकिन हम आपको कुछ चमत्कारिक उपाय बताएंगे जिन्हें जानकर आप हैरान रह जाएंगे। दोस्तों, वैसे तो नमक कई प्रकार के होते हैं। सेंधा नमक जो कि पहाड़ी नमक होता है, समुद्री नमक, खारा नमक, सामान्य नमक, काला नमक आदि। लेकिन आपको नमक के चमत्कारिक उपाय करने से पहले आपको कुछ बातों का ज्ञान होना जरूरी है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार नमक को चंद्र और शुक्र ग्रह का प्रतिनिधि माना जाता है। नमक को यदि आप लोहे या स्टील के बर्तन में रखते हैं तो यह चंद्र और शनि के मिलन का प्रतीक होगा, जो कि आपके लिए बहुत घातक सिद्ध होगा। यह बीमारी और दुख का कारण बनता है। नमक को किसी प्लास्टिक के बर्तन में भी नहीं रखना चाहिए। नमक को सिर्फ कांच के बर्तन में रखना चाहिए, क्योंकि कांच के पात्र में रखने से ही बुरा असर नमक नहीं देता है। नमक का गिरना अच्छा नहीं माना जाता। हमारे हिंदू धर्म में नमक का गिरना अशुभ होता है। नमक के गिरने से चंद्रमा और शुक्र दोनों कमजोर होते हैं। खाना बनाते समय भोजन चखना नहीं चाहिए, उसमें भोजन की पवित्रता नष्ट हो जाती है और घर में गरीबी आती है। अगर नमक भोजन में कम होगा तो बाद में डाल सकते हैं। भगवान को भोग लगाकर ही भोजन को चखें। नमक को सीधे सीधे किसी व्यक्ति के हाथ में मत दीजिए। नमक का पैकेट देने से भी बचना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि इससे व्यक्ति के संबंध खराब होते हैं। अब हम आपको बताएंगे नमक से जुड़े कुछ चमत्कारिक उपाय, जिन्हें आप अपने जीवन में अपनाकर काफ़ी लाभ पा सकते हैं। दोस्तों, नंबर एक, गरीबी दूर करने के लिए हफ्ते में एक बार गुरुवार को छोड़कर पोछा लगाते समय पानी में थोड़ा सा साबुत नमक यानी कि समुद्री नमक मिला लीजिए। इससे घर की नेगेटिव एनर्जी नष्ट हो जाती है, वातावरण की शुद्धता बनी रहती है और माता लक्ष्मी के आने का मार्ग खुलता है। इससे घर में बरकत भी बनी रहती है। घर में धन का बहाव बनाए रखने के लिए एक कांच का गिलास लेकर उसे पानी और नमक मिलाकर घर के नैऋत्य कोण यानी कि दक्षिण पश्चिम में रख दें। जब भी पानी सूख जाए तो उस गिलास को साफ करके उसमें दोबारा से यह नमक और पानी भरकर रख दीजिए।
बाथरूम और टॉयलेट टॉयलेट जो कि दोष से मुक्ति पाने के लिए, मान लो आपकी गलत दिशा में अगर बाथरूम या टॉयलेट बने हुए हैं तो उसके लिए आप नमक, हर तरह की गंदगी को हटाने वाला केमिकल है। एक कटोरी में खड़ा नमक लीजिए और सम, या समुद्री नमक एक कटोरी में भर लीजिए और इस कटोरी को बाथरूम में रख दें। इस उपाय से भी नेगेटिव एनर्जी दूर होती है। हर महीने कटोरी के नमक को बदल दें, पुराने नमक को फेंक दें। टॉयलेट में कांच की कटोरी में दरदरा नमक भरकर रख दें, पंद्रह दिन बाद बदल दें। पहला टॉयलेट की जो सिंक होती है उसमें डाल दें। अगर किसी कारण टॉयलेट उत्तर पूर्व में है तो उसके दरवाजे पर दहाड़ते हुए सिंह की फ़ोटो लगा दें। नंबर तीन दोस्तों, नज़र उतारने के लिए यदि आपको या आपके किसी बच्चे को नज़र लग जाती है तो सात बार एक चुटकी नमक उसके ऊपर से उतार दें और उसे बहते हुए पानी में बहा दें या उसे नल के बहते पानी में डाल दें, उसे उसमें वॉश बेसिन में डाल दें और नल चला दें। इससे नज़र दोष दूर हो जाएगा। नंबर चार दोस्तों, व्यक्तिगत बाधा यानी कि किसी की पर्सनल प्रॉब्लम के लिए एक मुट्ठी नमक लेकर शाम को अपने सिर से, सिर के ऊपर से तीन बार उतार लें और उसे घर के मेन गेट के बाहर फेंक दें। ऐसा तीन दिन लगातार करें। यदि आराम ना मिले तो नमक को सिर के ऊपर वार कर टॉयलेट में डालकर फ्लश कर दें, सौ प्रतिशत फ़ायदा मिलेगा। नंबर पाँच, वास्तु दोष मिटाने के लिए अगर आपके घर में मिला जुला वास्तु दोष है तो जिसे आप बदल नहीं सकते हैं, जिसके कारण मन में उदासी, चिंता और डर हो रहा है, तो दोनों हाथों में साबुत नमक भरकर कुछ देर खड़े रहें, फिर वॉश बेसिन में डालकर बहा दें। नमक को इधर उधर नहीं फेंकें। नंबर छः दोस्तों, धन पाने और घर में बरकत के लिए नमक को कांच के बर्तन में रखें और उसमें चार पांच लौंग डाल दें। इससे धन आने के रास्ते खुलने लगेंगे और घर में बरकत भी बनी रहेगी। इससे एक तो नमक में खुशबू रहेगी, वहीं इस उपाय से कभी भी धन की कमी नहीं रहेगी। नंबर सात दोस्तों, बीमारी से छुटकारा पाने के लिए सोते समय अपना सिरहाना पूरब की ओर रखें। अपने सोने के कमरे में एक कटोरी में सेंधा नमक के कुछ टुकड़े रख लें। इससे आपकी सेहत ठीक रहेगी। और इस बात को याद रखें कि बीमारी से बचने के लिए नमक का खाने में कम ही उपयोग करना चाहिए। इसकी जगह सेंधा नमक या काले नमक का भोजन में उपयोग करें।
करना चाहिए। अगर कोई व्यक्ति लंबे समय से किसी बीमारी से पीड़ित है तो उसके सिरहाने कांच के बर्तन में नमक रखें और एक हफ्ते के बाद उस नमक को बदलकर दोबारा नमक रख दें और उस नमक को टॉयलेट या घर के बाहर फेंक दें। धीरे धीरे उस व्यक्ति की सेहत में सुधार होने लग जाएगा। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल Apni Sanskriti को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। राधे राधे।